हरियाना के हिसार के मिल गेट में दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है आपको बता दे कि मिल गेट शेत्र में दिन दहाडे एक मासूम बच्ची की गला दबा कर हत्या कर दी गई है जिसका अरोब बच्ची के पिता ने अपने बड़े भाई पर ही लगाया है पुलिस जाच अधिकारी जैवीर सिंग ने बताये कि पुलिस को सूँछना मिली थी की डेल साल की बच्ची की गला दबा कर हत्या कर दी गई है इस मामले में बच्ची के पिता रंधीर की शिकायत के आधार पर सुधीर के खिलाफ हत्या का मामला दर्च किया गया है उन्होंने बताय कि बच्ची के ताउ ने बच्ची का गला घोट कर हत्या कर दी है उन्होंने बताय कि सुधीर का रंदीर के साथ रुपेओं को लेकर लेंदेन था इसी के चलते बच्ची का गला घोट कर हत्या कर दी गई है इस मामले में आरोपी बच्ची के ताउ सुधीर को गिरफतार कर लिया गया है आरोपी को आज अदालत में पेश किया जाएगा बताया जा रहा है कि बच्चे की मा रेनु घर पर बच्ची के लिए दूद गर्म कर रही थी इसी दोरान बच्ची के ताउ घर में बने शोचाले की छट से होकर उसके कमरे में घुस आया और कमरे में घुस कर अंदर से कुंडी लगा ली उसने पंद्रा महीने की उसकी बच्ची का गला घोट दिया उसे कई बार कहने पर भी उसने दर्वाजा नहीं खोला करीब दस मिनट बाद उसने दर्वाजा खोला बच्ची को चार नीजी अस्पतालों में ले जाया गया लेकिन सभी ने रेफर कर दिया आखिर में सिविल अस्पताल लाया गया जहां डॉक्टरों ने मिर्ट घोशित कर दिया बताते चले कि पुलिस ने लड़की के माता पिता से जानकारी लेकर बयान दर्च किये हैं वही पुलिस में मामले की जाक शुरू कर दी है जिसको तुरंत संग्यान में लेते हुए मैंने अपनी टीम के साथ ये चीशार पहुँचकर बत्ची के पिता रणदीर सिंग का ब्यान दर्च किया जिसको 302 आईपीसी के तैत मुकदमा दर्च करके मुकदमा आजाके तपतीस की गी जिसमें आरुपी सुदीर कुमार जो बत्ची का रिष्टे में ताउ लगता है जिसको गिरफदार किया गया उसने पूस्तास में बताया कि मैंने अपने बाई रणदीर सिंग से अपनी बीमारी के इलाज के लिए कुछ पैसे की डिमांड की थी जिस पर उसने पैसे डिने से मेरे को मना कर दिया जिस रंजिस के तैट मैंने मुखा पाकर लड़की का गड़ा दवा दिया जिससे उसकी मौत होगी 302 IPC के तेन मुकदमा दरज कर दियागा है, आरपी को गरप्तार कर दियागा है, जो अना आरपी को इस अदावत किया जाएगा, मुकदमा जाएक तप तीस आगे जो भी जारी है ऐसे ही लेटेस को बरे पाने के लिए बल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद TD Banquets Enterprise